Hi friends, welcome to my YouTube channel Indian Crochet Art. Friends, आज हम ये बहुत ही प्यारे प्यारे emojis का ट्यूटोरियल लेकर आए हैं। आई होप आपको अच्छा लगेगा। फ्रेंड्स, मैं छोटी छोटी डिटेलिंग में इतनी अच्छी नहीं हूँ और मैंने छोटी डिटेलिंग बना तो ली थी अच्छी, लेकिन उसे अटैच करने में मेरा हाथ थोड़ा सा टाइट हो गया तो उसका शेप थोड़ा बिगड़ गया है अटैच होने के बाद। लेकिन आप ऐसा मत कीजिएगा, आप थोड़ा सा लूज़ हाथ रख के इसे सुई धागे की हेल्प से अटैच कीजिएगा ताकि जैसा बना है वैसा ही अटैच होने के बाद भी दिखेगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये emojis का इस्तेमाल की अगर हम बात करें तो आप इसे थीम पार्टीज़ में, बर्थडे पार्टीज़ में बैचेस की तरह, फिर इसके पीछे मैग्नेट को चिपका कर अपने रेफ्रिजरेटर के स्टिकर की तरह, फिर इसे थोड़ा बड़ा साइज़ में बनाकर पिलो कवर पे डेकोरेशन, बच्चों के रूम में हैंगिंग बना सकते हैं। आप अपनी इमेजिनेशंस का इस्तेमाल करके बहुत ज़्यादा क्रिएटिव वे में इसे यूज़ कर सकते हैं। तो मैं आपको सिखा देती हूँ, बाकी का काम आपका है कि आपको इसे किस तरीके से यूज़ करना है। लेकिन जो भी यूज़ कीजिए वो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा ताकि मैं भी कर सकूँ अपने घर में। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं हमारे ट्यूटोरियल में। लेकिन आगे बढ़ने से पहले ज़रूरी बात, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो देर किस बात की, जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए और छोटू से bell icon को हिट करना ना भूलिएगा ताकि आने वाले आ, सारे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और अगर वीडियोस आपको अच्छे लग रहे हैं तो लाइक कीजिएगा और फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। अपने कमेंट मुझे ज़रूर बताइएगा कि आप क्या सीखना चाहते हैं, आपको वीडियो अच्छे लग रहे हैं, ताकि मुझे पता चले कि मुझे आगे कौन-कौन से वीडियो डालने हैं। तो चलिए अब शुरू करते हैं हमारा ट्यूटोरियल। फ्रेंड्स, emoji बनाने के लिए सबसे पहले हमें फेस बनाना है जो कि येलो कलर का होता है emoji का। तो इसके लिए मैंने ये जो अवेलेबल येलो कलर था वो रंग लिया है। आप अपने चॉइस का येलो शेड ले सकते हैं। तो फेस बनाने के लिए हमें पहले फ्लैट सर्कल बुनना होगा। तो फ्लैट सर्कल बनाने के लिए ये देखिए, हमें पहले इस तरीके से मैजिक लूप बनाना है। ये देखिए इस तरीके से, ठीक है। अभी हम इसमें तीन चेन बनाएंगे। ये एक बना ली है, दो और ये तीन। ओके, अब ये देखिए, ये हमारी जो मैजिक रिंग है उसमें हमें बारह डबल क्रोशेट बनाने हैं। ठीक है, ये एक, दो, तीन। अब ये तीन या चार बनाने के बाद हम ये जो हमारा धागा है इसे थोड़ा सा खींच लेंगे इस तरीके से, ताकि हमें बुनने में आसानी रहे। तो ये तीन डबल Crochet मैंने बुन लिए हैं और नौ बुनकर टोटल बारह बनाकर फिर आगे आपको बताती हूँ कि क्या करना है। ये देखिए बारह डबल Crochet बनाने के बाद हमें ये धागा थोड़ा और खींच लेना है, टोटली नहीं खींचना, थोड़ा सा ही खींचना है। और फिर ये देखिए यहाँ पर हमारी जो फर्स्ट थ्री चेन थी उसकी टॉप वाली चेन में हमें इस तरीके से स्लिप स्टिच से इसे जॉइंट कर लेना है, ठीक है। अब हमें ये पूरी तरीके से खींच लेना है, ये देखिए इस तरीके से। तो हमें ये एक छोटा सा फ्लैट सर्कल मिल गया है। अभी हम एक, दो और तीन चेन बनाकर नेक्स्ट यानी कि सेकंड रो की शुरुआत करेंगे। तो सेकंड रो में हमें क्या करना है, हमें हर एक डबल Crochet के ऊपर दो डबल Crochet बुन लेने हैं। ये देखिए यहाँ पर हमारा नेक्स्ट जो डबल Crochet था उसी की टॉप चेन में हम एक और ये दूसरा उसी चेन में ये दो बुन लिए, ठीक है। तो हर एक स्टिच में हमें एक इंक्रीज़ करना है, यानी हर एक स्टिच के ऊपर हमें दो डबल Crochet बुन लेने हैं। तो ये जो नेक्स्ट रो हमारी होगी उसमें हमें टोटल चौबीस डबल Crochet मिलेंगे, ठीक है। तो ये पूरा रो फिनिश करने के बाद आगे आपको बताती हूँ कि नेक्स्ट रो में हम क्या करेंगे। सेकेंड रो में बारह डबल Crochet बनाने के बाद हमें ये रो यहाँ पर जो पहली तीन चेन की जो टॉप चेन थी उसमें स्लिप स्लिप स्टिच लगाकर बंद कर लेनी है और नेक्स्ट रो यानी कि थर्ड वाली रो तीन चेन बनाकर शुरू करनी है, ठीक है। अभी हम यहाँ पर नेक्स्ट स्टिच में एक डबल Crochet बनाएंगे और उसकी नेक्स्ट वाली स्टिच में दो डबल Crochet बनाएंगे, यानी कि हम हर दूसरी स्टिच में एक इंक्रीज करेंगे, ठीक है। ये देखिए पहली में हमने एक डबल Crochet बनाया, दूसरी में दो बनाया, अभी तीसरी में एक बनाएंगे और चौथी वाली स्टिच में हम फिर से एक इंक्रीज करेंगे, इसलिए हम दो बनाएंगे। तो एक को छोड़कर नेक्स्ट वाली स्टिच में हमें एक इंक्रीज करना है। दूसरी वाली रो में हमने हर एक स्टिच में इंक्रीज किया था, यहाँ पर एक में करेंगे, एक में नहीं करना है। तो इसी तरीके से ये थर्ड वाली रो को फिनिश करते हैं, फिर मैं आगे आपको बताती हूँ कि क्या करना है। फ्रेंड्स ये थर्ड रो को भी मैंने यहाँ पर जो तीन चेन बनाई थी उसकी टॉप चेन में स्लिप स्टिच से ज्वाइंट कर लिया है। अब एक चेन लेकर यहाँ से ये धागा काट कर ये देखिए इस तरीके से इसे खींच लेना है, तो ये हमारा फ्लैट सर्कल रेडी हो चुका है। अभी काम होगा इसके ऊपर एक्सप्रेशंस बनाने का, जो मैं आगे आपको बताऊंगी। लेकिन ये एक सर्कल एक emoji के लिए काफ़ी नहीं है, क्योंकि हम आगे और पीछे दोनों साइड बना, मतलब दो सर्कल को ज्वाइंट करेंगे, ठीक है। तो एक emoji बनाने के लिए हमें इस तरीके के दो सर्कल चाहिए। तो यहाँ पर मैं चार अलग-अलग एक्सप्रेशन वाले emojis बताऊंगी। तो मैं इस तरीके से आ, ये एक बनाया है और सात मुझे चाहिए, तो मैं सात बना लेती हूँ। फिर आगे आपको एक्सप्रेशंस कैसे बनाते हैं वो बनाना सिखाऊंगी, ठीक है। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने आठ सर्कल बना लिए हैं और सारे धागे मैंने अंदर छिपा लिए हैं उल्टी साइड पर, ताकि दिखे ना। ये देखिए, और ये जो मैं आपको शुरुआत में बताना भूल गई थी, ये जो धागा था, ये जो ऊन था, ये थोड़ा मोटा था, तो उसके लिए मैंने ये नाइन नंबर का हुक इस्तेमाल किया था। अभी हम जो डिटेलिंग करेंगे फेस के लिए, उसमें हम स्मॉलर हुक इस्तेमाल करेंगे, वो मैं आगे आपको बताती हूँ। फ्रेंड्स सॉरी, आज पता नहीं क्यों सब कुछ भूले जा रही हूँ। मैं आपको बताना चाहती थी कि ये तीन लाइन में हमने जो फ्लैट सर्कल बनाया है, आप अगर चाहे तो इसको बड़ा अपने साइज़ के हिसाब से बना सकते हैं। यहाँ तक कि आप बड़ा सा emoji शेप का कुशन कवर भी बना सकते हैं। मेथड मैं आपको बता देती हूँ। ये देखिए, थर्ड लाइन में हमने एक में इंक्रीज़ किया था, एक में नहीं किया था, फिर एक में किया था, फिर एक में नहीं किया था, ठीक है। यानी एक में एक डबल Crochet बनाया था और दूसरी वाली स्टिच में हमने दो डबल Crochet बनाए थे। अगर हम नेक्स्ट लाइन बनाते हैं, यानी चौथी वाली लाइन बनाते हैं, तो हमें दो में इंक्रीज़ नहीं करना, फिर एक में करना है, फिर दो सादा बुनना है, फिर एक में इंक्रीज़ करना है। यानी हर दो स्टिच को छोड़कर एक इंक्रीज़ करना है, एक स्टिच हर तीसरी वाली स्टिच में इंक्रीज़ करना है, ठीक है। और अगर उससे भी आगे आप जाओ, यानी अगर आप पांचवी रो भी बनाना चाहते हैं तो आपको तीन छोड़कर चौथी वाली में इंक्रीज़ करना है, ठीक है। तो इस तरह से कैसे आपका फ्लैट सर्कल बड़ा होता जाएगा और उसमें झोल भी नहीं पड़ेगा और वो आ, श, आ, मतलब श्रिंक भी नहीं होगा, ठीक है। अगर आप चाहते हो कि मैं आपको किसी भी एक emoji के एक्सप्रेशंस को लेकर बड़ा सा कुशन कवर बनाना बताऊं, तो आप प्लीज़ मुझे उस emoji के साथ कमेंट ज़रूर कीजिएगा, तो मैं कोशिश करूंगी कि वो वाले emoji का एक्सप्रेशन लेकर मैं आपके लिए कुशन कवर का video ला पाऊँ, ठीक है। अभी हम एक्सप्रेशंस की ओर बढ़ते हैं। तो हम यहाँ पर हार्ट आई emoji बनाने वाले हैं। तो ये देखिए, ये अभी पतला थोड़ा सा ऊन है, तो मैंने ये ग्यारह नंबर का हुक ले लिया है, ठीक है। उसके लिए अभी हमें यहाँ पर हम जिस तरीके से स्लिप नॉट स्लिप रिंग बनाते हैं, स्लिप नॉट मतलब ये देखिए इस तरीके से, जैसे हमने ये emoji का सर्कल बनाने में यूज़ किया था, देखिए इस तरीके से आपको अच्छे से बता देती हूँ।
ये देखिए, हमें इस तरीके से धागा लपेटना है हमारी उंगली पर और नीचे से हुक डालकर, ये देखिए नीचे से हुक डालकर ये वाला जो हमारा धागा है, माफ़ करना दोस्तों, आ, ये देखिए फिर से देख लीजिए, ये इस तरीके से हमें उंगली पर लपेट कर, ये देखिए ये है, यहाँ से हमारा हुक डालना है और ये वाला धागा जो है उसे इस तरीके से खींचकर फिर एक चेन बना लेनी है। ठीक है, तो ये हमारी मैजिक रिंग बन गई है। ठीक है, जैसे हमने yellow face yellow flat circle बनाया था उसमें इसी तरीके से मैजिक रिंग बनाई थी। ये देखिए एक चेन हमने बना ली है। अभी हमें एक और दो, यानी हमारी अभी तीन चेन बन चुकी है। अभी हमें एक और दो बार यार्न ओवर करके ये मैजिक रिंग जो हमारी है इसमें हमें ट्रिपल Crochet बनाना है। तो आप सभी को पता ही है ट्रिपल Crochet में हम दो दो फंदे करके तीन बार निकालते हैं। ये देखिए ये और ये, ठीक है। अभी हमें और दो ट्रिपल्स बनाने हैं। ये ट्रिपल्स का डिटेल वीडियो भी मेरे बेसिक स्टिच के प्लेलिस्ट में है। अगर आप अच्छे से डिटेल में सीखना चाहते हैं तो वहाँ जाकर सीख कर प्रैक्टिस कीजिए, बाद में ये बना लीजिए। ये देखिए ये दो फंदे निकाले, जैसे हम डबल Crochet बनाते हैं उसी तरीके से दो दो फंदे निकालने हैं, लेकिन डबल Crochet में दो बार निकालते हैं, यहाँ पर हमें तीन बार निकालने हैं। डबल Crochet में हम सिर्फ एक ही बार यार्न ओवर करते हैं, यहाँ पर हमें दो बार करना है। तो ये हमारा हम तीसरा ट्रिपल बनाने जा रहे हैं। ये देखिए ये दो निकाले, फिर यार्न ओवर किया, फिर से दो निकाले, फिर से यार्न ओवर किया और फिर आखिरी दो निकाले। ठीक है, अब तीन ट्रिपल्स के बाद हम यही मैजिक रिंग में ये देखिए थोड़ी सी छोटी कर लेते हैं रिंग को इस तरीके से, ताकि अच्छे से हम इसे पकड़ पाए। अब देखिए यही वाली जो रिंग है उसमें हमें तीन डबल Crochet बनाने हैं। तो डबल Crochet तो हम सभी को आते ही है, दो दो फंदे हम दो बार निकालते हैं। तो ये हमारा दूसरा और ये हमारा तीसरा। ठीक है, अब हमें एक चेन बनानी है, फिर हमें एक ट्रिपल बनाना है। यही मैजिक रिंग में हम सब कुछ बना रहे हैं। ट्रिपल में अगेन हम दो दो फंदे तीन बार निकालेंगे। ठीक है, फिर हम फिर से एक चेन बनाएंगे। ठीक है, अब देखिए यहाँ तक हमारे हार्ट का जो आ, आधा पोर्शन है वो बन चुका है। अब हमें रिवर्स में जाना है। हमें एक चेन बनाकर पहले तीन डबल Crochet बना लेने हैं। तो यहाँ पर ये एक, ये दो और ये तीन। ठीक है, क्योंकि हम रिवर्स जा रहे हैं तो अब हम तीन ट्रिपल Crochet बनाएंगे। ठीक है, तो ये एक, सॉरी, दो बाई यार्न ओवर करना है ट्रिपल Crochet के लिए। ये दूसरा बना रहे हैं और ये तीसरा। ठीक है, अब हमें शुरुआत में हमने तीन चेन बनाई थी तो हम ये आखिरी में भी तीन चेन बनाएंगे। और ये देखिए, पहले तो हम ये जो हमारा मैजिक रिंग का धागा है उसे इस तरीके से खींच लेंगे थोड़ा सा, और फिर उसी मैजिक रिंग में हम ये देखिए इस तरीके से स्लिप स्टिच बना लेंगे। ठीक है, सिंगल Crochet नहीं बनाना, स्लिप स्टिच बनाना है। ठीक है, अब ये धागे को हम इस तरीके से पूरा खींच लेंगे। तो ये देखिए, ये हमारा छोटू सा हार्ट बन जाएगा। ठीक है, अगर आपको ये हार्ट बड़ी साइज़ में भी बनाना है तो मैं आपको ट्यूटोरियल दे सकती हूँ, लेकिन उसके लिए आपको कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करके बताना होगा कि आप देखना चाहते हैं या नहीं। ये देखिए, अब ये धागा हमें इस तरीके से खींचकर ये जो हमने स्लिप स्टिच बनाई थी उससे थोड़ा सा टाइट कर लेना है। ठीक है, तो ये हमारा एक छोटू सा हार्ट बन चुका है। क्योंकि हम हार्ट आई emoji बना रहे हैं इसलिए हमें ऐसा दूसरा चाहिए चाहिएगा, तो मैं दूसरा बना लेती हूँ और फिर आपको स्माइल कैसे बनाते हैं वो सिखाऊंगी। फ्रेंड्स, अब हम स्माइल बनाएंगे। स्माइल तो आप ब्लैक या ब्राउन कलर में बनाएंगे, लेकिन यहाँ पर क्योंकि आप इंस्ट्रक्शन को अच्छे से देख पाए इसलिए मैं लाइट कलर यूज़ कर रही हूँ। तो ये देखिए, हमें स्लिप नॉट लगाकर ग्यारह चेन बनानी है। अब हमें एक चेन छोड़कर, यानी कि ग्यारहवीं वाली को छोड़कर दसवीं वाली चेन में हमें एक सिंगल Crochet बना लेना है। फिर उसकी नेक्स्ट वाली चेन में भी एक सिंगल Crochet बनाना है। अब नेक्स्ट छः चेन में, यानी कि नेक्स्ट हमारी जो छः चेन आएगी उसमें हम डबल Crochet बनाएंगे। हर एक में एक डबल Crochet बनाना है। छः डबल Crochet बनाने के बाद बची हुई दो चेन में हमें सिंगल Crochet बनाने हैं। ये एक और ये आखिरी वाली में दूसरा। तो ये हमारी स्माइली बन चुकी है। ये देखिए, ये कुछ इस तरीके से हमें थोड़ा कर्व शेप में इसे लगानी होगी। तो अभी मैं आपको बताती हूँ।
फ्रेंड्स ये देखिए यहाँ पर मैंने दोनों हार्ट और स्माइली बना ली है। अब मैंने यहाँ पर जिस तरीके से इसे रखा है उसी तरीके से उसे इसके साथ छोड़े हुए लंबे धागों में मैं सुई पिरो कर इसे अच्छे से अटैच कर लूँगी। तो अटैच करने के बाद मैं आपको दिखाती हूँ। टन टन, स्माइली इज़ रेडी। तो अब हम क्या करेंगे, ये देखिए ये रेडी हो चुका है। अब ये देखिए पूरा दूसरा प्लेन सर्कल लेकर, ये देखिए पीछे जो ये हमारा तामझाम है इसे छुपाने के लिए हम इन दोनों सर्कल को एक दूसरे के साथ इस तरीके से यहाँ पर स्लिप स्टिच की हेल्प से जॉइंट कर लेंगे। इससे क्या होगा, हमारा जो emoji है वो थोड़ा सा स्टिफ भी हो जाएगा, थोड़ा सा ज़्यादा फर्म भी दिखेगा। और अगर हम इसके अंदर कुछ स्पॉन्ज या कुछ कॉटन या कुछ ऐसी चीज़ भी डालना चाहे इसे थोड़ा सा फ्लफ़ी लुक देने के लिए, तो ये देखिए ये पूरा यहाँ से यहाँ तक हम पैक करेंगे। फिर थोड़ी सी जगह रखकर अंदर कॉटन या फोम या जो भी हमें डालना है वो डाल देंगे थोड़ा सा, ताकि इसे थोड़ा फ्लफ़ी लुक मिल जाए। और अगर नहीं डालना चाहते तो भी चलेगा। एक और बात, ये देखिए वन साइड हमने ये एक्सप्रेशन बनाया है। आप अगर इसे हैंग इस तरीके से यूज़ करना चाहते हैं कि इसकी जो दूसरी वाली साइड है वो भी दिखे, ये मैंने शायद हाँ वो भी दिखे, तो आपको ये वाली साइड भी सेम या फिर ऑपोजिट वाला आपकी पसंद का कोई भी एक्सप्रेशन बना लेना है और, और फिर और फिर इसे अटैच कर लेना है। ठीक है, तो आपको समझ में आ गया। अगर आप ये वाली साइड भी एक्सप्रेशन बनाना चाहते हैं तो बना सकते हैं, लेकिन अगर आप इसे आ, किसी फ्रिज में मैग्नेट स्टिकर की तरह या किसी बच्चे को यहाँ पर सेफ्टी पिन अटैच करके बैच की तरह या फिर बच्चों के क्लॉथ्स पर या पिलो कवर्स पर डेकोरेशन की जगह पर यूज़ करना चाहते हैं तो एक ही साइड दिखेगा, तो फिर ये वाले साइड को आप प्लेन रखिए, यहाँ पर कुछ भी मत बनाइए। तो देखिए ये हर एक स्टिच में हम इस तरीके से, ये देखिए स्टिच वाइज इसे मैच करना है क्योंकि यहाँ पर सारी स्टिचेस सेम ही होगी। तो इस तरीके से ये देखिए इस तरीके से हम स्लिप स्टिच सारी बॉर्डर में बनाकर इन दोनों को पूरी तरीके से अटैच कर लेंगे। यहाँ पर मुझे अंदर कॉटन वगैरह कुछ भी नहीं डालना, इसलिए मैं पूरा का पूरा इसे इस तरीके से जॉइंट करके फिर आपको बताती हूँ कि ये कैसा लग रहा है।
ये देखिए फ्रेंड्स, ये पूरा स्लिप स्टिच से मैंने इसका राउंड कवर कर लिया है और अब ये पहले से ज़्यादा थोड़ा सा शेप में भी लग रहा है और थोड़ा फर्म हो चुका है। तो हर emoji के साथ हमें ये करना है, दोनों फ्लैट सर्कल को इस तरीके से जॉइंट करना है, ठीक है। तो अब मैं आपको और तीन एक्सप्रेशन बताऊंगी। तो हमारा जो नेक्स्ट वाला एक्सप्रेशन है वो कुछ मेरी बेटी मारिया से मिलता जुलता है। आ, मतलब वो जो emoji है वो ज़रूरत से ज़्यादा ही हंसता है, इतना हंसता है कि उसकी आंखों से पानी बहने लगता है, बिल्कुल मेरी बेटी की तरह, जो कि अभी वीडियोग्राफी कर रही है और मुझसे गुस्सा हो रही है कि मैंने उसका नाम क्यों बोला, लेकिन मैं तो बोलूँगी भाई। चलिए तो शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, ये बहुत ज़्यादा हंसने वाला जो emoji है मारिया की तरह, उसका पहले हम माउथ बना रहे हैं। तो माउथ बनाने के लिए हमें यहाँ पर ग्यारह चेन लेनी है। अब हमें एक चेन छोड़कर नेक्स्ट वाली चेन में हमें एक सिंगल Crochet बनाना है। ये हम पहले हमने जो स्माइली बनाया था वही रिपीट कर रहे हैं। फिर हमें छः डबल Crochet बनाने हैं। छः डबल Crochet बनाने के बाद जो आखिरी की दो चेन बची है उसमें हमें सिंगल Crochet बनाने हैं। ये एक और ये दो। अब हमें एक चेन बनाकर इस तरीके से घुमा लेना है और ये जो दो सिंगल Crochet बनाए थे उसके ऊपर हमें स्लिप स्टिच बनानी है। देखिए इस तरीके से, ठीक है। नेक्स्ट वाले सिंगल Crochet पर भी हम स्लिप स्टिच बनाएंगे और फिर जो हमारे छः डबल Crochet हमने बनाए थे उसमें जो पहला वाला डबल Crochet है उसके ऊपर हमें सिंगल Crochet बनाना है। ये देखिए इस तरीके से। और फिर नेक्स्ट जो हमारे चार डबल Crochet है उसके ऊपर हमें डबल Crochet बनाने हैं। चार डबल Crochet बनाने के बाद जो आखिरी वाला डबल Crochet बचेगा उसके ऊपर हमें सिंगल Crochet बनाना है और जो आ, दो सिंगल Crochet बचेंगे उसके ऊपर हमें फिर से स्लिप स्टिच बना लेनी है इस तरीके से। तो ये हमारा माउथ फिनिश होता है। यहाँ पर यहाँ पर मैंने आपको समझ में आया इसलिए लाइट कलर में बनाया है। आपको ब्लैक कलर में बनाकर अपने स्माइली पर इस तरीके से अटैच कर लेना है। ये देखिए इस तरीके से। फिर हम इसके ऊपर दांत बना रहे हैं। तो दांत बनाने के लिए हमें वाइट धागा चाहिए।
यहाँ पर हमने वाइट धागा लेकर यहाँ पर ग्यारह चेन बनानी है। अगर आपका स्माइली ब्रश नहीं करता है तो आप येलो रंग से उसके तीत बना डालिए। मेरा स्माइली तो ब्रश करता है, इसलिए मैं वाइट कलर का धागा इस्तेमाल कर रही हूँ। ग्यारह चेन बनाने के बाद आपको मिलती हूँ। ग्यारह चेन बनाने के बाद एक चेन को छोड़कर नेक्स्ट वाली चेन में सिंगल Crochet बनाना है। ये देखिए इस तरीके से। फिर उसके नेक्स्ट वाली चेन में सिंगल Crochet और इसी तरीके से हर एक स्टिच में यानी कि हमें दस सिंगल Crochet मिलेंगे जो हमारे स्माइली के तीत बनेंगे। तो सारे सिंगल Crochet बनाकर फिर आपको बताती हूँ इसके तीत। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारे तीत का हमने जो लास्ट एंड था धागे का वो थोड़ा लंबा रखा था और उसी धागे को सुई में पुरोकर मैंने यहाँ पर अटैच कर लिया है। अब हम बनाएंगे इसकी आईज और उसके आईब्रोज। फ्रेंड्स, आईज हम डायरेक्ट यहाँ पर ब्लैक धागे को अटैच करेंगे इस तरीके से नीचे से। ये देखिए इस तरीके से नीचे से हमें ले लेना है धागे को और इस तरीके से ऊपर खींच लेना है। और फिर हमें आईब्रोज़ की शेप या तो इमेजिन करके बनानी है। अगर आप नहीं बना सकते उस तरीके से तो लाइटली ड्रॉ कर लीजिए आईज़ और आईब्रोज़ को। और ये देखिए जिस तरीके से हम स्लिप स्टिच बनाते हैं, ये देखिए इस तरीके से हमें एक एक स्टिच के ऊपर इस तरीके से स्लिप स्टिच बनाकर वो जो हमने ड्रॉ किए की हुई लाइन हो होगी उसके ऊपर आपको ये देखिए इस तरीके से, ये देखिए ये मैंने एक आई बना ली है। इसी तरीके से मैं यहाँ पर दूसरी आई बनाऊंगी और उसके ऊपर मैं आईब्रोज बनाऊंगी। तो मैं बनाकर फिर आपको मिलती हूँ। आप इसे अपने हिसाब से ड्रॉ करके फिर उसके ऊपर ये देखिए फिर से बता देती हूँ थोड़ा सा। ये देखिए इस तरीके से नीचे से धागा खींच लेना है, जिस तरीके से हम स्लिप स्टिच बनाते हैं उसी तरीके से, ठीक है। फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने दोनों आईज़ बना ली है ये वाले emoji की। अभी हमें यहाँ पर आंसू बनाने हैं दो, तो मैं आपको बताऊंगी। मैंने आपको बताया था कि मैं आईब्रोज भी बना रही हूँ, लेकिन वो अभी एंड मोमेंट पर मैंने बनाकर खोल डाले क्योंकि हमारी प्रिंसेस ने बोला कि ये बहुत लाउड लग रहा है, तो मुझे तो कहना मानना पड़ता है। आप अपने हिसाब से बनाइएगा, अगर आपको अच्छे लगते हैं तो बना लीजिए, जैसे आइज़ बना ली थी वैसे ही। चलिए अभी हम आंसू बना रहे हैं। तो आंसू बनाने के लिए यहाँ पर हम ब्लू रंग का धागा इस्तेमाल कर रहे हैं और उसमें हम पहले तो इस तरीके से स्लिप स्लिप नॉट लगाएंगे। ये देखिए इस तरीके से टाइट स्लिप नॉट लगा लेंगे और फिर हमें चार चेन बनानी है, एक दो तीन और चार। ये चौथी वाली चेन को छोड़ देना है और नेक्स्ट वाली चेन में हमें स्लिप स्टिच बनानी है। ये देखिए इस तरीके से। स्लिप स्टिच के बाद नेक्स्ट स्टिच में हमें सिंगल Crochet बनाना है और उसकी नेक्स्ट वाली जो आखिरी वाली हमारी चेन थी उसमें हमें वो एक ही चेन में हमें छः डबल Crochet बनाने हैं। तो यहाँ से ये राउंड शेप ले लेगा। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर छः बनाने के बाद अच्छा सा राउंड शेप मिल गया है। अब हम दूसरी ओर आ गए हैं। तो जो, जो वाली स्टिच में हमने सिंगल Crochet बनाया था उसका अगला जो लूप है उसमें हमें सिंगल Crochet बनाना है और उसकी अगली वाली में जहाँ पर हमने स्लिप स्टिच बनाई थी उसके नेक्स्ट वाले लूप में, मतलब उसके एक लूप में स्लिप, स्लिप स्टिच वो वाली साइड से बनी हुई है, तो ये वाली साइड से हमें स्लिप स्टिच बना लेनी है। सॉरी, स्लिप स्लिप, स्लिप स्टिच लेने के बाद मैंने धागा काट कर उसे खींच लिया, तो ये हमारा आंसू बन गया। हमें ऐसे के ऐसा दूसरा बनाकर फेस पे अटैच करना है, तो वो मैं फेस दूसरा बनाकर फेस पर अटैच कर लेती हूँ, फिर आपको पूरा लुक दिखाती हूँ। सो फ्रेंड्स, ये हमने आंसू अटैच कर लिए हैं और फिर प्लेन साइड को इसके साथ जॉइंट कर लिया है। ये देखिए, ये इस तरीके का लुक आता है, जो सेम टू सेम मेरी बेटी जब हंसती है तो यही लगता है। चलिए अब नेक्स्ट वाला, यानी कि ये वाला, ठीक है। तो ये वाले में मैंने हार्ट शेप तो आपको बनाना सिखा ही दिया है। ये वाली जो डिटेल्स है, बंद आइज़ और आईब्रोज़, ये आपको जैसे मैंने यहाँ पर आइज़ बनाई थी उसी तरीके से बनानी है। पहले ड्रॉ कर लेना है, फिर स्लिप स्टिच से बना लेनी है। तो ये आइज़ कैसे बनाते हैं वो मैं अब आपको बताती हूँ। फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं वाइट रंग का धागा इस्तेमाल कर रही हूँ, आपको ब्लैक ही यूज़ करना है। ये देखिए, यहाँ पर मैं मैजिक नोट बना रही हूँ, ठीक है। मैंने कई दफ़ा आपको बताया है मैजिक, मैजिक नोट कैसे बनानी है। ये देखिए, अभी हमें एक, एक हमने ये चेन ले ली है यहाँ पर, अभी हम और दो चेन बनाएंगे, ठीक है। तो ये दो और ये तीन, ठीक है। अब हमें ये जो हमने मैजिक रिंग बनाई है, मैजिक सर्कल, इसमें हमें इस तरीके से एक डबल Crochet बनाना है। फिर नेक्स्ट हमें दो सिंगल Crochet बनाने हैं।
ये देखिए एक और ये दो। फिर हमें दो डबल Crochet बनाने हैं। मीनवाइल हम इसे थोड़ा सा खींचकर छोटा कर लेंगे ताकि हमें आसानी रहे बुनाई में। दो सिंगल Crochet बनाने के बाद हम यही रिंग में दो डबल Crochet बना लेंगे, एक और ये दो। ठीक है, अगेन दो सिंगल Crochet बनाएंगे, एक और ये दो। फिर लास्ट में हमें एक डबल Crochet बनाकर एक और दो, सॉरी एक दो, सॉरी एक ही डबल Crochet बनाना है। फिर ये जो हमारा धागा है हमारी स्लिप मैजिक रिंग का, उसे इस तरीके से खींचकर यहाँ पर जो हमने हमारा फर्स्ट वाला डबल Crochet बनाया था उसकी टॉप चेन में हमें ये हुक डालना है इस तरीके से, और धागा खींचकर ये देखिए इस तरीके से धागे को खींचकर स्लिप स्टिच लगाकर इसे जॉइंट कर लेना है। ठीक है, ये देखिए इस तरीके से। तो ये हमारी ओवल शेप आई बन जाएगी। तो आप इसे यहाँ पर लगा सकते हैं और बाकी सारी डिटेलिंग तो मैंने आपको बता ही दी है। तो अब हम नेक्स्ट बना रहे हैं जो कि है ये वाला। ठीक है, तो इसमें ये जो स्माइल हमने बनाई है वो अगेन मैंने ये वाले मैं आपको जिस तरीके से आई बनाना सिखाया था उसी तरीके से यहाँ पर हमें लाइट एक ड्रॉ कर लेना है। अगर हम बिना ड्रॉ किए भी बना सकते हैं तो और भी अच्छा है, अदरवाइज़ हमें ड्रॉ करके स्लिप स्टिच की हेल्प से ब्लैक रंग का धागा इस्तेमाल करके हमें ये स्माइली बना लेना है। चश्मा कैसे बनाते हैं वो मैं आपको बताती हूँ। चश्मे बनाने के लिए फ्रेंड्स हम पहले तो स्लिप नॉट लगाएंगे इस तरीके से। टाइट वाली स्लिप नॉट लगाकर हमें सिक्सटीन चेन बनानी है। सोलह चेन बनाने के बाद हमें ये पहली वाली चेन छोड़कर उसकी नेक्स्ट वाली चेन में सिंगल Crochet बनाना है। फिर उसकी नेक्स्ट वाली चेन में एक और सिंगल Crochet बनाना है। फिर उसके नेक्स्ट चार चेन में चार डबल Crochet बनाने हैं। चार डबल Crochet बनाने के बाद हमें जो नेक्स्ट तीन चेन है उसमें हर एक के ऊपर एक सिंगल Crochet बनाना है, यानी तीन चेन के ऊपर हम एक एक सिंगल Crochet बनाएंगे। एक, दो और ये तीन। फिर नेक्स्ट चार चेन में हमें चार डबल Crochet बनाने हैं। चार डबल Crochet बनाने के बाद ये नेक्स्ट दो स्टिचेस में हमें फिर से सिंगल Crochet बना लेने हैं।
तो यहाँ पर हमने पहले दो सिंगल Crochet, फिर चार डबल Crochet, फिर तीन सिंगल Crochet, फिर से चार डबल Crochet और आखिर में फिर से दो डबल Crochet बनाए। अब हमें एक चेन लेकर इसे घुमा लेना है और जहाँ पर हमने दो डबल Crochet बनाए थे वहाँ पर हमें दो स्लिप स्टिच लेनी है इस तरीके से। अभी चार डब, डबल Crochet के ऊपर हमें चार सिंगल Crochet बनाने हैं।
चार सिंगल Crochet बनाने के बाद यहाँ पर बीच में जो तीन सिंगल Crochet थे उसके ऊपर फिर से हमें स्लिप स्टिच बना लेनी है। हर एक सिंगल Crochet के ऊपर एक स्लिप स्टिच इस तरीके से।
फिर ये चार डबल Crochet के ऊपर फिर से हमें चार सिंगल Crochet बनाने हैं। दो, तीन और चार। फिर आखिरी जो बचे हुए दो सिंगल Crochet है उसके ऊपर स्लिप स्टिच बनानी है इस तरीके से। और फिर एक चेन लेकर धागा काट लेंगे। तो ये हमारा चश्मा बनकर रेडी हो चुका है। इसे हमें जिस तरीके से इसे लगाया है उसी तरीके से यहाँ पर लगा लेना है। ये थोड़ा पतला धागा है इसलिए थोड़ा छोटा बना है। ये वाला धागा ही आपको इस्तेमाल करना है ताकि सब कुछ उसकी साइज़ का ही बनेगा, ठीक है। चलिए, तो ये हमारे चार बहुत ही क्यूटी वाले फेसेस रेडी हो चुके हैं। देखिए, मैं छोटी-छोटी डिटेलिंग में इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं हूँ, लेकिन फिर भी मैंने कोशिश की है। आई होप आप सबको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, तो आप भी ज़रूर बनाइए। बड़ा बड़ा पीलो कवर या फिर बड़ा ये हार्ट शेप, वो मैं बड़े ही अच्छे से बना भी लेती हूँ और आपको सिखा भी दूँगी। तो मैंने आपको बताया है, अगर आप सीखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिएगा, ठीक है। तो आज का ये वीडियो यहीं पर पूरा करते हैं, मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।